तो आज जो है एक नया क्वेश्चन है, कह रहा है कि using the standard electrode potential given below, ये standard electrode potential यहाँ पर दिया हुआ है, predict if the reaction between the following is feasible. तो ये पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि दोनों के बीच में रिएक्शन संभव है कि नहीं और ये रिएक्शन पॉसिबल है कि नहीं, यानी ये जो रेडॉक्स रिएक्शन होगा ये पॉसिबल है कि नहीं। ये किस बेसिस पे हम लोग आंसर करते हैं? हम लोग आंसर करते हैं reduction potential के बेसिस पे, standard reduction potential के बेसिस पर हम ये आंसर करते हैं। ठीक है, तो हम लोग देखेंगे कि कि रेडॉक्स रिएक्शन पहले लिख लेंगे और रेडॉक्स रिएक्शन लिखने के बाद हम standard reduction potential के बेसिस पे देखेंगे कि ये संभव है या नहीं। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि रिएक्शन कराना है फेरिक आयन और आयोडाइड आयन में। तो सबसे पहला जो है इसका रिएक्शन हम लिखेंगे, इसका रिएक्शन हम लोग लिखेंगे F E three plus A Q. ठीक है, इसका रिएक्शन जो होगा आयोडाइड आयन से होगा। जब इसका रिएक्शन होगा, ठीक है, तो अब देखिए क्या रिएक्शन होगा, इसका reduction होना चाहिए, तो reduction होगा तो क्या बनेगा, एफ ई टू प्लस बन जाएगा और ये क्या बनेगा, आयोडीन बन जाएगा। ये हो जाएगा हाफ I to, ठीक है, हाफ I to. ठीक है, आयोडीन क्या होता है, सॉलिड होता है, इसलिए ये सॉलिड लिख देंगे बगल में। ये रिएक्शन संभव है। तो इसमें क्या एफ ई थ्री प्लस जो एफ ई टू प्लस में रिड्यूस हो रहा है और आई माइनस जो है आयोडीन में ऑक्सीडाइज हो रहा है, है ना, आयोडाइड आयन आयोडीन में ऑक्सीडाइज हो रहा है और फेरिक आयन जो है फेरस आयन में रिड्यूस हो रहा है। ठीक है, इससे इसमें रिड्यूस हो रहा है, कैसे पता चला, एफ ई थ्री प्लस है तो एफ ई टू प्लस हो गया, यानी ये एक इलेक्ट्रॉन का गेन किया है तो एफ ई टू प्लस में कन्वर्ट हो गया, इससे इसमें कन्वर्ट हुआ, reduction हुआ, और ये आई माइनस इस पर एक नेगेटिव चार्ज है वो रिमूव हो गया, यानी लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, तो ये आयोडाइड आयन जो है आयोडीन में ऑक्सीडाइज हो रहा है। तो अब यहाँ देखना होगा कि ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है, रिड्यूस कौन हो रहा है। ऑक्सीडाइज वो होता है जिसका reduction potential कम होता है और रिड्यूस वो होता है जिसका reduction potential ज़्यादा होता है। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर हम लोगों को reduction potential यहाँ पर है, आयरन का reduction, फेरिक आयन का reduction potential zero point seven seven है, दूसरा आई माइनस से ये वाला, और इसका reduction potential zero point five four one है। इस दोनों में आप कंपेयर कीजिए कौन सा reduction potential ज़्यादा है, ये वाला reduction potential ज़्यादा है, ये standard reduction potential ज़्यादा है इसके कंपैरिजन में, इसीलिए जो है इसका reduction होगा। जिसका reduction potential ज़्यादा होता है वही रिड्यूस होगा, इसलिए ये ज़्यादा हुआ है, इसलिए इसका reduction होना चाहिए। और इक्वेशन में इसका reduction हो भी रहा है, इसलिए ये रिएक्शन फीजिबल है। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे F E since F E E naught F E three plus is to F E two plus is greater than E naught I two I minus. ठीक है, इसका reduction potential इसके reduction इस reduction potential से ज़्यादा है, इसलिए वो रिड्यूस हुआ, इसीलिए ये फीजिबल है। Therefore reaction is feasible, क्योंकि जिसका reduction होना चाहिए उसी का reduction हो रहा है, इसलिए ये संभव है। ठीक है, जो रिएक्शन लिखा गया है रेडॉक्स रिएक्शन, उसमें reduction उसी का हो रहा है जिसका reduction potential ज़्यादा है, oxidation उसी का हो रहा है जिसका oxidation जिसका reduction potential कम है। जिसका reduction potential कम है उसका oxidation हो रहा है, जिसका reduction potential ज़्यादा है उसका reduction हो रहा है, इसलिए ये रिएक्शन संभव है। ठीक है, अब सेकंड देखते हैं दूसरा क्या है। ठीक है, अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है reaction between silver ion and copper. तो ये जो है संभव है कि नहीं इसको देखना है। ठीक है, तो इसके लिए रेडॉक्स रिएक्शन पहले लिखेंगे। तो हम लोग रेडॉक्स रिएक्शन लिखते हैं पहले। ए जी प्लस है, इसको रिड्यूस होना चाहिए, तो ए जी एस हो जाएगा, प्लस ये कॉपर है, इसका ऑक्सीडाइज होना होगा ए क्यू। अब इसको जो है बैलेंस करना होगा, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन है, सी यू से सी you two plus हुआ है, यानी दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ है, इसको दो इलेक्ट्रॉन गेन करना होगा, लेकिन है कि ये तो एक ही इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है, तो दो सिल्वर आयन लेंगे, दो ही कर देंगे, तो दो इलेक्ट्रॉन का गेन हो जाएगा। जैसे दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हुआ, इससे इसमें क्या हो रहा है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है और इससे अब क्या हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉन का गेन हो रहा है। तो ये reduction हो गया, ये reduction हो गया और ये oxidation हो गया। यही हमारा रेडॉक्स रिएक्शन है। तो ये तो हमने थियोरेटिकली लिख दिया। अब हम लोग reduction potential के हेल्प से चेक करते हैं कि ये संभव है कि नहीं। थियोरेटिकली तो लिख दिया हमने कि हाँ होगा ये रिएक्शन है, लेकिन अब संभव है कि नहीं प्रैक्टिकली ये तो चेक करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या चाहिए, standard reduction potential चाहिए। तो आप दोनों का standard reduction potential को ज़रा चेक करना होगा, तभी तो संभव है। तो आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर देखिए इसका reduction potential कितना है, zero point eight zero, A G plus से ए जी, इसका reduction potential कितना है जीरो पॉइंट एट जीरो, और इधर सी you two plus से सी यू, हाँ इसका reduction potential कितना है zero point three four, copper का reduction potential क्या है zero point three four, silver का reduction potential कितना है जीरो पॉइंट एट जीरो। कौन सा reduction potential ज़्यादा है, सिल्वर का। इसका reduction potential ज़्यादा है सिल्वर का। सिल्वर का reduction potential ज़्यादा है तो इसी को रिड्यूस होना चाहिए। इसका reduction potential कम है तो इसका ऑक्सीडाइज इसकी इसका oxidation होना चाहिए। ठीक है, आप तो देखते हैं सिल्वर का reduction potential ज़्यादा है और reduction हो रहा है, कॉपर का reduction potential कम है और इसका oxidation हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, ये संभव है। ठीक है, here reduction potential of silver is greater than the standard reduction potential of copper. Therefore, reaction is feasible. Therefore, reaction is feasible. Feasible मतलब संभव है। क्यों संभव है? जिसका reduction potential ज़्यादा है उसी का reduction हो रहा है, जिसका reduction potential कम है उसी का oxidation हो रहा है, इसलिए ये संभव है। ठीक है, ओके। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। अब हम लोगों ने ये थर्ड क्वेश्चन लिया है, इस दोनों के बीच में रिएक्शन करवाना है। अब ये देखते हैं कि ये रेडॉक्स रिएक्शन संभव है कि नहीं। पहले तो रेडॉक्स रिएक्शन लिख लेते हैं, उसके बाद देखेंगे कि ये संभव है कि नहीं। ठीक है, तो पहले रेडॉक्स रिएक्शन हम लिखते हैं, इस दोनों का रिएक्शन।
F E three plus A Q, इसका रिएक्शन हो रहा है B R minus A Q से। इसका जब रिएक्शन होगा तो बनना चाहिए F E two plus A Q और बनना चाहिए हाफ बी are to, तो लिक्विड बनता है, ठीक है। तो इससे ये जो हो रहा है है ना, इससे ये वो क्या हो रहा है, थ्री प्लस से टू प्लस, ये reduction हो रहा है, है ना, क्या कर रहा है, प्लस वन इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। और ये जो है ना, ये से ये जो बन रहा है, ये क्या हो रहा है, oxidation हो रहा है, oxidation हो रहा है, लॉस ऑफ वन इलेक्ट्रॉन हो रहा है according to reaction, according to reaction यही दिख रहा है, ठीक है। अब ये तो हमने लिख दिया कि रिएक्शन ऐसा होगा होगा, ठीक है, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकली संभव है क्या? थियोरेटिकली तो हमने देख लिया, प्रैक्टिकली संभव है क्या? ये कैसे देखेंगे? इसके लिए स्टैंडर्ड reduction potential चाहिए। जिसका reduction potential ज़्यादा होगा उसका reduction होना चाहिए, जिसका reduction potential कम है उसका oxidation होना चाहिए, ठीक है। तो अब कंपैरिजन कर लेते हैं। आयरन का reduction potential कितना है, जीरो पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है। ब्रोमीन का reduction potential कितना है, ब्रोमीन यहाँ है one point zero nine volt. कौन बड़ा है, ये बड़ा है या ये बड़ा है? कौन सा बड़ा है? ये है ना, ये reduction potential बड़ा है, ये वन पॉइंट जीरो नाइन है और ये जीरो पॉइंट सेवन सेवन है, तो ये बड़ा है, तो इसका reduction होना चाहिए, इसका reduction होना चाहिए और इसका oxidation होना चाहिए, इसका reduction होना चाहिए, इसका oxidation होना चाहिए, क्योंकि इसका reduction potential ज़्यादा है इसलिए इसका reduction होगा और इसका reduction potential कम है इसलिए इसका oxidation होगा। लेकिन यहाँ तो उल्टा दिख रहा है, यहाँ पर आयरन का reduction दिख रहा है और ब्रोमाइड ब्रोमीन का oxidation दिख रहा है, उल्टा दिख रहा है। तो उल्टा तो संभव है नहीं, तो थियोरेटिकली संभव दिख रहा है लेकिन प्रैक्टिकली ये संभव नहीं है, इसलिए ये रिएक्शन फिजिबल नहीं है। क्लियर? अब यहाँ पर क्या लिखेंगे, E naught F E three plus F E two plus is less than E naught B R two B R two plus less हो गया, इसका reduction potential लेस हो गया तो इसका reduction कैसे होगा, इसलिए रिएक्शन संभव नहीं है। इसका reduction potential हाई होना चाहिए तो रिएक्शन संभव होने के लिए। तो यहाँ पर क्या हो गया, reduction potential कम है, इसलिए ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। Reaction is not feasible, reaction is not feasible. Clear? How to decide? On the basis of standard reduction potential you have to decide whether the reaction is feasible or not. अब ये फोर्थ क्वेश्चन है, reaction between silver and ferric iron. इस दोनों के बीच में रिएक्शन करा के देखते हैं थियोरेटिकली, फिर प्रैक्टिकली देखेंगे। तो थियोरेटिकली पहले इक्वेशन हम लोग लिख लेते हैं। तो रिएक्शन लिखेंगे, सिल्वर सॉलिड है और इसका रिएक्शन जो होगा F E three plus ion से, ठीक है। जब इस दोनों का रिएक्शन होगा तो इसका oxidation होगा क्योंकि ये मेटल है, तो ए जी प्लस हो जाएगा A Q plus F E three plus है ना, तो इसका हमको reduction दिखाना होगा एफ ई टू प्लस, ठीक है। तो ये जो हो रहा है एफ ई थ्री प्लस से एफ ई टू प्लस, यहाँ गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन का गेन किया reduction, ठीक है। उसके बाद ये क्या हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है, तो क्या हो रहा है ये oxidation, ठीक है। तो इसका oxidation हो रहा है, इसका reduction हो रहा है अकॉर्डिंग टू this equation, ठीक है ना। ये जो रेडॉक्स रिएक्शन हमने लिखा थ्योरेटिकली इसी तरह लिखा है, अब प्रैक्टिकली देखते हैं कि ये संभव है कि नहीं, ठीक है। तो प्रैक्टिकली देने के लिए देखने के लिए हमको रेडॉक्स reduction potential देखना होगा। सिल्वर का reduction potential देखते हैं। सिल्वर का reduction potential है जीरो पॉइंट एट जीरो और आयरन का reduction potential देखते हैं जीरो पॉइंट सेवन सेवन। कौन ज़्यादा है, जीरो पॉइंट एट जीरो और ये जीरो पॉइंट सेवन सेवन, कौन ज़्यादा है, ये ज़्यादा है। यानी सिल्वर का reduction होना चाहिए, जिसका reduction potential ज़्यादा होता है उसका reduction होना चाहिए, लेकिन जिसका reduction potential ज़्यादा है उसी का oxidation हो रहा है, जिसका reduction potential कम हो रहा है उसका oxidation होना चाहिए, उसका reduction हो रहा है। उल्टा हो रहा है ना, थियोरेटिकली उल्टा दिख रहा है, प्रैक्टिकली संभव नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए ये भी रिएक्शन फीजिबल नहीं है। ओके, हम लोग लिखेंगे यहाँ पर ई not, reduction इसका दिखा रहा है ना यहाँ पर, तो इसी को हम पहले लिखेंगे E naught F E three plus F E two plus, ठीक है। ये reduction ये कम है, किससे कम है? दूसरे का सिल्वर के reduction potential से, इससे कम है, ठीक है। Therefore reaction is not feasible. जिसका reduction पोटेंशियल कम है उसका oxidation होना चाहिए, और यहाँ पर जिसका reduction पोटेंशियल कम है उसी का reduction हो रहा है, इसीलिए ये संभव नहीं है। That's why reaction is not possible, क्योंकि यहाँ पर जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा है उसको oxidation होता हुआ दिखा रहा है, और जिसका reduction पोटेंशियल कम है उसको reduction होता हुआ दिखा रहा है, जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा है उसका ऑक्सीडाइज होता हुआ दिखा रहा है, तो उल्टा दिखा रहा है, ठीक है ना। इसलिए ये ये जो है पॉसिबल नहीं है। ओके, अब इस रिएक्शन को देखते हैं, ये संभव नहीं है, इसको रिएक्शन करा लेते हैं। B R two A Q plus F E two plus A Q, तो इसका रिएक्शन करवाएंगे। तो रिएक्शन कराने के बाद क्या होगा, इसका reduction होना चाहिए और इसका oxidation होना चाहिए। यह इस बी are to है, मॉलिक्यूल है ये, ठीक है। तो हमको क्या करना है, तो एक को हम ऑक्सीडाइज कराएंगे, एक को हम रिड्यूस कराएंगे, ठीक है। तो वो मॉलिक्यूल है, बी are to molecule है, तो वो गैसियस मॉलिक्यूल है, तो उसको हम लोग ब्रोमाइड आयन में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो हम लोग ब्रोमाइड आयन में कन्वर्ट कर दिए, तो ये की वो, ठीक है, plus F E three plus A Q, ये ऑक्सीडाइज हो गया, ये टू प्लस से थ्री प्लस हुआ, एक इलेक्ट्रॉन का लॉस किया, ऑक्सीडाइज हो रहा है। और ये बी are to है, तो ये तो नॉन मेटल है, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, ये reduction ही कराएगा। तो इसका क्या हो रहा है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब बैलेंस भी कर देते हैं, टू बी are minus कर देते हैं, ठीक है। ये अकेले देखी तो यहाँ पर टू दे देते हैं, ये टू दे देते हैं, ठीक है।
तो ये हो गया दो इलेक्ट्रॉन का गेन किया, ये हो गया reduction इस प्रोसेस में। और इसमें क्या हो रहा है, loss of two electron, loss of two electron क्या हो गया ये oxidation, loss of two electron क्या हो गया, oxidation. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हुई थियोरेटिकली। अब जरा प्रैक्टिकली देखेंगे कि ये संभव है कि नहीं। तो reduction potential देख लेंगे। यहाँ पर ब्रोमीन का reduction potential देखिए, ब्रोमीन का reduction potential one point zero nine है। आयरन का reduction potential देखिए जीरो पॉइंट सेवन सेवन है। कौन ज़्यादा है ये? ब्रोमीन का reduction potential ज़्यादा है, इसी को रिड्यूस होना चाहिए। इसका reduction potential कम है तो इसको ऑक्सीडाइज होना चाहिए। अब इक्वेशन में देखते हैं क्या हो रहा है, ब्रोमीन का reduction हो रहा है और आयरन का oxidation हो रहा है। तो जिसका reduction potential ज़्यादा है उसी का reduction हो रहा है, जिसका oxidation potential कम है उसी का oxidation हो रहा है, इसलिए ये रिएक्शन संभव है। ठीक है, reduction potential of bromine liquid is greater than the reduction potential of iron. ठीक है, ये ज़्यादा है, therefore reaction is feasible, therefore reaction is is feasible. ठीक है, इसमें जितना क्वेश्चन था सारे सॉल्व हो गए। सब सॉल्व किसके बेसिस पे हुआ? Standard reduction potential के बेसिस पे हुआ। इस रे क्वेश्चन को सॉल्व करने का मेन आइडिया क्या है कि हमको देखना है किसका reduction हो रहा है और किसका oxidation हो रहा है। जिसका reduction potential ज़्यादा है उसी का reduction हो रहा है तो रिएक्शन पॉसिबल है। जिसका reduction potential कम है उसका oxidation हो रहा है तो रिएक्शन पॉसिबल है, अदरवाइज नहीं, इम्पॉसिबल है। ठीक है ना। तो इसी तरह से इस आइडिया के बेसिस पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके, तो कह रहा है कि predict the product of electrolysis in each of the following. ठीक है, यानी इलेक्ट्रोलिसिस कराएंगे तो इसमें कौन कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, यानी एनोड पर क्या बनेगा और कैथोड पर क्या बनेगा। ठीक है, अब देखिए क्या कह रहा है, an aqueous solution of silver nitrate with silver electrode. Silver electrode है, यानी इलेक्ट्रोड जो है रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। यहाँ पर इलेक्ट्रोड क्या हो गया, पार्टिसिपेट करेगा रिएक्शन में। तो पहला क्या होगा, जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो सिल्वर नाइट्रेट जो है डिसोसिएट होगा, आयनाइज होगा, ये हो जाएगा ए जी प्लस और एन ओ थ्री माइनस में टूट जाएगा, ठीक है। और इसके साथ चूंकि ये एक्वस सॉल्यूशन है तो इसमें वाटर भी है, चूंकि ये एक्वस सॉल्यूशन है ना, इसमें वो एक्वस सॉल्यूशन लिखा हुआ, aqueous solution of silver nitrate, तो वाटर भी, तो वाटर भी आयनाइज होगा। यानी वाटर जो है कैथोड पर भी जा सकता है, एनोड पर भी जा सकता है, क्योंकि उसके पास भी H plus ion है, वो H minus ion है, तो वाटर कहीं भी जा सकता है, कैथोड पर भी जा सकता है, एनोड पर भी जा सकता है। तो यहाँ पर दो दो प्रोडक्ट मिलेगा जो कैथोड पे जा सकता है। कैथोड पे कौन जा सकता है, ये जाएगा और वाटर जाएगा, ठीक है, कैथोड एट कैथोड। उसी तरह से एनोड पर कौन जाएगा, एन ओ थ्री माइनस जाएगा या वाटर जाएगा, दोनों में से कोई भी जाएगा एट एनोड। जिस पर नेगेटिव चार्ज होता है वो एनोड पर जाता है, जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है वो कैथोड पर जाता है। ये तो सिंपल है। और वाटर तो न्यूट्रल है, दोनों जगह जा सकता है, उस पर कोई चार्ज नहीं है, तो दोनों जगह वो कंपटीशन देगा इसको, ठीक है ना। तो कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन कैथोड पे जाएगा और कौन एनोड पे जाएगा? तो कैथोड पे जाने के लिए क्या होता है कि जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा होता है वो कैथोड पे जाएगा, और एनोड पे कौन जाएगा, जिसका oxidation potential ज़्यादा होता है वो एनोड पर जाएगा। जिसका oxidation potential ज़्यादा होगा वो एनोड पर जमा होगा, जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा होगा वो कैथोड पे जमा होगा। तो कैथोड पर डिसीजन लेने के लिए reduction पोटेंशियल का कंपैरिजन करेंगे, और एनोड पर डिसीजन लेने के लिए oxidation potential का हम डिसीजन लेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं एनोड, है ना, एट कैथोड, ठीक है। कैथोड पे देखते हैं कि क्या होता है। तो हम यहाँ पर reduction potential देख लेते हैं कि क्या है, ठीक है। तो reduction potential डेटा देख लेना होगा तभी तो पता चलेगा। आप जो है बुक खोलें, उसमें आपको डेटा दिया हुआ है, उस डेटा से आपको ये कैलकुलेट करना होगा, ठीक है। तो reduction potential of silver देखना है, ये zero point eight zero volt है, reduction potential of silver, ये है आपका plus zero point eight zero volt. और अब आप देखिए reduction potential of water, reduction potential of water, ठीक है, reduction potential ऑफ वाटर कितना है, reduction potential ऑफ वाटर कितना है, reduction potential ऑफ वाटर है minus zero point four one volt, minus zero point four one volt, ठीक है। तो ये reduction potential हमने लिख दिया दोनों का। तो कौन जाएगा, जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा होगा वही ना जमा होगा कैथोड पर। तो देखिए reduction पोटेंशियल सिल्वर का कितना है, zero point eight zero, and reduction potential of water कितना है, minus zero point four one. तो ये reduction पोटेंशियल ज़्यादा है, इसलिए इसी का reduction होगा कैथोड पर, इसका reduction कैथोड पर नहीं होगा। जिसका reduction पोटेंशियल ज़्यादा उससे वही कैथोड पर रिड्यूस होगा। इसलिए कैथोड पे जो रिएक्शन होगा फाइनली फाइनली रिएक्शन क्या होगा, ये रिएक्शन होगा ए जी प्लस ये वन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा और बना देगा आपको सिल्वर, ठीक है। ये हो गया आपका कैथोड के ऊपर रिएक्शन, ठीक है, ये रिएक्शन हो गया आपका कैथोड के ऊपर। अब हम लोग एनोड पे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रीफरेंस किसका हुआ, वाटर के कंपैरिजन में सिल्वर का प्रीफरेंस हो गया कैथोड पर। अब हम लोग चलते हैं एनोड, एट एनोड, ठीक है। तो एनोड पे हमको क्या देखना है, oxidation potential. एनोड पे क्या देखेंगे, oxidation potential, ठीक है। तो एनोड का हम oxidation potential देख लेते हैं। एनोड पर वाटर का oxidation potential देखेंगे, ठीक है। oxidation potential वाटर का कितना होता है, minus one point two three volt, कितना है, minus one point two three volt, ठीक है। और oxidation potential इसका Water है, दूसरा एन ओ थ्री माइनस है ना, उसका देखेंगे तो उससे कंपैरिजन करेंगे। तो इस दोनों के कंपैरिजन में अब वाटर के साथ कंपैरिजन करना है। अब देख लीजिए, अब यहाँ पर जो है ये तो होगा, ठीक है। हाँ, अब यहाँ पर और भी एक चीज़ सीखने की ज़रूरत है, हमने ध्यान नहीं दिया था। सिल्वर चूंकि पार्टिसिपेट कर रहा है, सिल्वर चूंकि पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में, तो यहाँ पर कंपैरिजन इसका वाटर से नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर जो है ये नहीं, ये एन ओ थ्री माइनस है, ये ऐसे ही आयन में पड़ा रहेगा, ये नहीं जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम सिल्वर चूंकि पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में, चूंकि सिल्वर इलेक्ट्रोड है और सिल्वर नाइट्रेट ही है, तो सिल्वर जो है चूंकि इलेक्ट्रोड रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसलिए उसको ही उसका ही जो है oxidation होगा, और सिल्वर का oxidation देखना पड़ेगा। सिल्वर और वाटर का होगा, एन ओ थ्री का नहीं होगा। सिल्वर का चूंकि इलेक्ट्रोड रिएक्शन में यहाँ पर हमने शुरू में ध्यान नहीं दिया था, एक्वस सॉल्यूशन है, और एक्वस सॉल्यूशन में हमने जो इलेक्ट्रोड लिया है वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, तो हमको उस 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 केस में क्या होगा, हमको देखना पड़ेगा इलेक्ट्रोड ही जनरली जो है ऑक्सीडाइज होता है, तो सिल्वर तो है यहाँ ऑक्सीडाइज होगा, तो यहाँ पर कंपैरिजन जो है वो एन ओ थ्री माइनस से नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोड रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है। क्योंकि इलेक्ट्रोड रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसलिए नाइट्रेट आयन का कोई रोल नहीं रहेगा, वो कहीं नहीं जाएगा, वो अपना सॉल्यूशन में पड़ा रह जाएगा, ठीक है। यहाँ पर एक मिस्टेक हो चुका है, तो एनोड पर यहाँ नहीं होगा, एनोड पर जो होगा, एनोड के ऊपर किसका किसका होगा, वाटर का oxidation हो सकता है, नाइट्रेट का नहीं होगा, नाइट्रेट का नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोड रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रोड भी सिल्वर का ही बना हुआ है, सिल्वर को सिल्वर नाइट्रेट में डुबाए हुए हैं, तो सिल्वर पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में, इसलिए हमको सिल्वर पर ध्यान देना पड़ेगा, नाइट्रेट को छोड़ देना है। अब सिल्वर और वाटर के बीच में कंपैरिजन होगा, सिल्वर और वाटर के बीच में, तब oxidation potential of silver, oxidation potential of silver लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, minus zero point eight zero, minus zero point eight zero volt. ठीक है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ई not oxidation दिखा दीजिए, ठीक है, A G two A G plus oxidation दिख गया, जी वैल्यू हो गया। ये हुआ oxidation potential दिखा रहे हैं, oxidation हो रहा है ना, oxidation दिखा रहे हैं। तो एनोड पर कौन जमा होता है, एनोड पर कौन लिबरेट होता है, जिसका oxidation potential ज़्यादा होता है। अब देख लीजिए इस दोनों का oxidation potential, इस दोनों का oxidation potential देख लीजिए। तो oxidation potential ये है minus one point two three और ये क्या है minus zero point eight zero. कौन सा oxidation potential ज़्यादा होगा? Minus zero point eight zero. कौन सा oxidation potential ज़्यादा है? Zero point eight zero. इसीलिए यहाँ पर सिल्वर ही ऑक्सीडाइज करेगा, सिल्वर ही ऑक्सीडाइज करेगा, रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर रहा है, इसलिए एनोड के ऊपर क्या रिएक्शन होगा? ए जी ये रिएक्शन करेगा और एक इलेक्ट्रॉन को रिलीज करेगा। ये हो गया हमारा एनोड के ऊपर रिएक्शन। तो एनोड के ऊपर क्या होगा? सिल्वर आयन जाएगा। ठीक है, तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर क्या होगा कि सिल्वर जो है ऑक्सीडाइज हो जाएगा वाटर के प्रेफरेंस में एनोड के ऊपर, और कैथोड के ऊपर जो है सिल्वर रिड्यूस हो जाएगा। तो दोनों तरफ सिल्वर का ही काम आ गया। कैथोड पर सिल्वर आयन रिड्यूस हो रहा है, सिल्वर जमा हो रहा है, और एनोड पर सिल्वर जो है पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में और वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। तो धीरे धीरे क्या होगा कि जो एनोड है वो कंज्यूम हो जाएगा और कैथोड धीरे धीरे मोटा हो जाएगा, क्योंकि इसमें सिल्वर इलेक्ट्रोड है। एनोड और कैथोड दोनों ही सिल्वर का ही बना हुआ है। एनोड और कैथोड दोनों ही सिल्वर का, मतलब क्या हो गया, ये एक कंटेनर है, इस कंटेनर में ये भी सिल्वर है, ये भी सिल्वर है, ये भी सिल्वर है, ये भी सिल्वर है, और इसमें सिल्वर नाइट्रेट का सॉल्यूशन है। तो ये हुआ हमारा प्रोसेस ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस। ठीक है, क्लियर। तो इसमें जो है चूंकि इलेक्ट्रोड पार्टिसिपेट कर रहा है तो इलेक्ट्रोड का ही oxidation होगा। इलेक्ट्रोड कौन सा है? जो इलेक्ट्रोलाइट है, जो इलेक्ट्रोलाइट है में जो आयन है उसी का इलेक्ट्रोड बना हुआ है, इसलिए वो ज़रूर ऑक्सीडाइज होगा। ध्यान रखना है इस बात को, ठीक है, ओके।
अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है an aqueous solution of silver nitrate with platinum electrode. मतलब ये कंटेनर है, इसमें ये दोनों जो इलेक्ट्रोड है प्लेटिनम का ही बना हुआ है और इसमें जो है सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन है, ठीक है। तो प्लेटिनम है तो नॉन रिएक्टिव इलेक्ट्रोड है, ये रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, यानी एनोड या कैथोड में से कोई भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। इसलिए यहाँ पर कंपटीशन सिर्फ वाटर से ही रह जाता है, क्यों इलेक्ट्रोड से कोई कंपटीशन रह नहीं गया, क्योंकि ये नोबल मेटल है प्लेटिनम, रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ वाटर, इसके पहले वाला में था क्या, तीनों के बीच में कंपटीशन था, वाटर भी था, इलेक्ट्रोड भी था, ठीक है, और इलेक्ट्रोलाइट भी था। यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रोलाइट और वाटर में ही कंपैरिजन है, बस दो ही चीज़ है। तो हम सबसे पहले जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो क्या होगा, सिल्वर नाइट्रेट जो है वो आयनाइज कर जाएगा, ये सिल्वर आयन में कन्वर्ट हो जाएगा और एन ओ थ्री माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसका इसका दोनों का कंपटीशन होगा वाटर से, ठीक है ना। वाटर दोनों के पास है, एक ही है ही, और H two O at cathode, यहाँ पर और H two O at anode. तो यहाँ पर कौन होगा, कैथोड पर कौन जाएगा, पहला लिखेंगे एट कैथोड। कैथोड पर कौन जाएगा, जिसका reduction potential ज़्यादा होगा। तो लास्ट क्वेश्चन में हमने reduction potential वाटर और इसका कंपैरिजन किए थे, ठीक है। तो कैथोड पर कौन जाएगा, E naught, reduction potential of, ये reduction हो रहा है, reduction potential of is greater, ठीक है, ये ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, वाटर के reduction potential से, वाटर के reduction पोटेंशियल से ज़्यादा है।
इसका reduction potential इसके reduction potential से ज़्यादा है, वाटर के reduction potential से सिल्वर का reduction potential ज़्यादा है, इसलिए कैथोड पर इसका ही reduction होगा। इसलिए यहाँ पर रिएक्शन क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन ये एक्सेप्ट करेगा और सिल्वर के रूप में जमा हो जाएगा। तो कैथोड के ऊपर ये रिएक्शन हुआ, सिल्वर जमा हो गया। अब हम लोग चलेंगे एनोड के पास। एट एनोड, एनोड पर क्या देखना है? Oxidation potential. एनोड पर क्या देखना है हमको? Oxidation potential. Anode पे जिसका oxidation potential ज़्यादा होगा, एनोड पर oxidation potential जिसका ज़्यादा होगा वही जो है लिबरेट होगा। तो देखोगे कि वाटर का जो oxidation potential है वो नाइट्रेट के oxidation potential से ज़्यादा है। ठीक है, आप डेटा में देख लोगे इसका oxidation potential वाटर का नाइट्रेट के oxidation potential से ज़्यादा है, इसलिए वाटर का oxidation हो जाएगा एनोड के ऊपर। तो वाटर का कैसे oxidation होता है, इसलिए रिएक्शन होगा वाटर एच टू ओ होगा, एच टू ओ है ये टूटेगा, H plus देगा और O H minus ion देगा, पहले यही देगा। ठीक है, तो कैसे कैसे इसका एनोड पे अभी होगा। ठीक है, तो ये क्या देगा, ये दो H plus ion देगा, ये एच टू ओ है ना, इसका oxidation हो रहा है, तो ये कैसे टूटेगा, ये एच टू ओ का क्या होता है, ये होता है स्ट्रक्चर। तो इधर से इधर से इलेक्ट्रॉन ये ले लिया, इधर से भी इलेक्ट्रॉन ले लिया, ये टूटेगा तो H plus ये H plus ये, दो ठो H plus निकलेगा और साथ में दो ठो ऑक्सीजन निकलेगा, नेगेटिव चार्ज, एक ऑक्सीजन निकलेगा, नहीं दो ऑक्सीजन नहीं निकलेगा, एक ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन इधर से एक नेगेटिव, इधर से एक इलेक्ट्रॉन, इधर से दोनों से दो इलेक्ट्रॉन, तो ऑक्साइड आयन निकलेगा। ठीक है, तो oxide ion O two minus है, उसके ऊपर दो इलेक्ट्रॉन है, वो दो इलेक्ट्रॉन को लॉस कर देगा, तो इस तरह से टूटेगा। और फिर ये O two minus जो है ये दो इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा, इसको हम लोग हाफ ओ टू लिखेंगे और प्लस टू इलेक्ट्रॉन, एक ही ऑक्सीजन है ना इसलिए हाफ ओ टू लिखे, और ये कितना इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन, इसलिए टू एच प्लस। ठीक है, उसके बाद लिखेंगे half O two plus two electron, हो गया oxidation, वाटर का oxidation हो गया।
ठीक है, ये हमने आपको समझाने के लिए लिखा था। तो वाटर का oxidation हो गया, यही हुआ oxidation ऑफ वाटर होगा, कहाँ पर, एनोड के ऊपर। किसके बेसिस पे डिसाइड किया, oxidation potential के बेसिस पे। ठीक है, तो नेक्स्ट है a dilute solution of H two S O four with platinum electrode. तो ये कंटेनर हो गया, इसमें ये दोनों जो है प्लेटिनम हो गया, ये भी प्लेटिनम, दोनों प्लेटिनम का रोड है, और इसमें dilute H two S O four है। ठीक है, जैसे यहाँ पर भी प्लेटिनम है तो इलेक्ट्रोड तो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, तो अब जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी हम पास कराएंगे H two S O four का आयनाइजेशन होगा, इसमें वाटर है उसका भी आयनाइजेशन होगा, तो दोनों ही H plus ion होगा, यानी कैथोड के लिए कोई कंपटीशन नहीं है क्योंकि दोनों ही H plus ion ही रिलीज करेगा, वाटर भी H plus ion release करेगा, और दूसरा जो है वो सल्फ्यूरिक एसिड भी हाइड्रोजन आयन रिलीज करेगा, इसलिए कैथोड पर कोई कंपटीशन नहीं है, एनोड पे कंपटीशन आएगा। ठीक है, यहाँ पर क्या हुआ, H two S O four, ये जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा टू एच प्लस और S O four two minus, इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर तो कोई कंपटीशन नहीं है क्योंकि वाटर भी तो H plus ion release करेगा, इसका कंपटीशन जो है वाटर के साथ होगा, सल्फेट का जो है कंपटीशन होगा वाटर के साथ, H two O H anode. अब किसका oxidation होगा, इसका होगा या इसका होगा। यहाँ पर तो H plus ही रहेगा, यहाँ पर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वाटर भी H plus ही रिलीज करेगा, वाटर भी तो टूटेगा ना, H two O टूटेगा तो ये क्या देगा, H plus, ये टूटेगा तो दो ठो H plus दे देगा और एक ऑक्साइड आयन रिलीज करेगा। तो जो यहाँ H plus है उसका reduction है, दोनों तरफ H plus ही है, यहाँ तो कोई खैर कंपटीशन ही नहीं है क्योंकि ये भी H plus वो भी H plus, सब एक ही तरह का है, तो इसलिए इसका reduction हो जाएगा। यहाँ पर कंपटीशन होगा कि किसका oxidation होगा, क्योंकि वो टू वाटर है तो टू माइनस रिलीज करेगा। ठीक है, तो कैथोड के ऊपर कोई कंपटीशन नहीं है क्योंकि H plus release हुआ, H plus से कोई कंपटीशन नहीं हुआ, H plus और H plus में क्या अंतर आएगा, कुछ नहीं आएगा, इसलिए कैथोड के ऊपर तो कोई दिक्कत नहीं है, हम आराम से लिख सकते हैं। यहाँ पर कोई reduction potential देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों H plus ही है। तो यहाँ पर क्या होगा, H plus है, ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा और हाइड्रोजन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कैथोड के ऊपर क्या हुआ कि हाइड्रोजन गैस जो है रिलीज हो जाएगा।
ठीक है, अब हम लोग एनोड के ऊपर जाते हैं। एट एनोड, एनोड में जिसका oxidation potential ज़्यादा होगा उसी का होगा। तो देखा गया है कि वाटर का जो oxidation potential है वो हाइड्रोजन के oxidation potential से ज़्यादा है, इसलिए वो भी जो है सल्फेट, हाइड्रोजन से नहीं, कंपैरिजन किससे कर रहे हैं, सल्फेट से कर रहे हैं। तो सल्फेट के oxidation potential से वाटर का oxidation potential ज़्यादा है। ठीक है, oxidation potential of water is greater than the oxidation potential of sulphate ion. ठीक है, ये ज़्यादा, जिसका oxidation potential ज़्यादा रहेगा वही जो है उसी का एनोड पर oxidation होगा, तो वाटर का जो है oxidation हो जाएगा। ठीक है, तो वाटर का क्या oxidation होता है, वाटर है, अभी तुरंत बताए थे, वाटर है, इसी का oxidation, ये दो हाइड्रोजन रिलीज करेगा, टू हाइड्रोजन आयन, फिर ये ऑक्साइड आयन है, ये ऑक्साइड आयन है, ठीक है, तो ऑक्साइड आयन है, ये ऑक्साइड आयन पर दो इलेक्ट्रॉन रहेगा, वो रिलीज कर देगा, तो ये हाफ ओ टू बन जाएगा प्लस टू इलेक्ट्रॉन। तो एनोड के ऊपर ये रिएक्शन होगा। तो सल्फेट का जो है oxidation नहीं हो रहा है, किसका हो रहा है, वाटर का oxidation हो रहा है। Water is oxidized into oxygen at anode. ठीक है, ठीक है, अब क्या है, aqueous solution of cupric chloride. क्या है ये, cupric chloride with platinum electrode. यहाँ भी प्लेटिनम इलेक्ट्रोड है, यह भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो सिर्फ इलेक्ट्रोलाइट ही है जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। तो इलेक्ट्रोलाइट में कौन कौन है, क्यूप्रिक क्लोराइड है, साथ में वाटर है। ठीक है, तो इसका कंपटीशन वाटर से ही होगा, कैथोड पर और एनोड पे, इलेक्ट्रोड से कोई कंपटीशन नहीं है यहाँ पर। ठीक है, तो जैसे ही हम इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे, ये जो क्यूप्रिक क्लोराइड है ये आयनाइज करेगा C U two plus and two C L minus, ये कैथोड पर जाएगा। तो कैथोड पर क्या होगा, वाटर का H plus भी आएगा, तो जिसका reduction potential ज़्यादा रहेगा वही ना होगा। ठीक है, तो वाटर जब आयनाइज होता है ना, वाटर जब आयनाइज होता है तो क्या आता है, हम यहाँ हर बार वाटर लिख देते थे ना, तुम्हारा मन है तो यहाँ पर H plus लिखो, H plus लिखो, H plus लिख सकते हो या वाटर लिख सकते हो, ये लिख सकते हो दोनों। हाँ, कहाँ होगा? कैथोड के ऊपर ये कंपटीशन होगा। तो reduction potential जो होता है ना, इसका हाइड्रोजन से ज़्यादा होता है, हाइड्रोजन आयन से वाटर से ज़्यादा होता है, इसीलिए ये रिड्यूस होगा। और यहाँ पर जो है कंपटीशन फिर होगा, वाटर से लिखोगे या लिखोगे ऑक्साइड आयन का, ठीक है। यहाँ पर किसका कंपटीशन होगा? वाटर से कंपटीशन होगा या लिखोगे ऑक्साइड आयन का कंपटीशन होगा। ऑक्साइड आयन का जो oxidation potential, इसके oxidation potential से कंपैरिजन करना होगा एट एनोड, ठीक है। तो अब देखते हैं एट कैथोड, ठीक है। कैथोड के ऊपर क्या है कंपटीशन, किसके किसके बीच में हो रहा है? reduction potential देखेंगे, C U two plus C U is greater than the reduction potential of, ठीक है। तो reduction potential जो होता है कॉपर का हाइड्रोजन से ज़्यादा है, इसलिए वही रिड्यूस होगा, ठीक है, इसलिए यही रिड्यूस होगा कैथोड के ऊपर। तो कैथोड के ऊपर क्या होगा, सी you two plus ये दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा और कॉपर के रूप में जमा हो जाएगा, ठीक है। एनोड के ऊपर हो गया, एट कैथोड हो गया, एट एनोड। और एनोड के ऊपर oxidation होना है, जिसका oxidation potential ज़्यादा होगा वही यहाँ पर जमा होगा। यहाँ पर oxidation potential क्या देखेंगे, या तो वाटर का लिखते हैं या ए या ऑक्साइड आयन का लिखते हैं। तो यहाँ पर हम लोग oxidation potential दिखाएंगे। Oxidation potential, oxidation potential में क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है ना। Oxidation potential हर बार हम ऑक्सीडाइज लिख के बताते थे, इस बार हम oxidation कैसे होता है ये भी दिखाएंगे। सी एल माइनस से एक इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, हाफ सी एल टू, ये oxidation potential इसका ज़्यादा, ये oxidation potential लिखेंगे। इस बार oxidation करके वर्ड नहीं लिखे हम, oxidation हमने दिखा दिया, सी एल माइनस से सी एल टू बना oxidation, ठीक है। उसी तरह से oxidation potential of O two minus से ओ टू बन गया, हाफ ओ टू, तो oxidation potential हो गया। ये भी ये भी ये oxidation potential ज़्यादा है, इसलिए इसी का oxidation होगा एनोड के ऊपर, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर टू सी एल माइनस आया हुआ है, ये इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, सी एल टू बनेगा, और कितना इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा, दो क्लोरीन दो इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा। तो ये हो गया रिएक्शन हमारा एनोड के ऊपर, ओके। तो इस तरीके से जो है सारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया इस चैप्टर का। Okay, so will be meeting you again with another chapter. Have a nice day.